तो चलो नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं कि Atmanirbhar Bharat Abhiyan, है ना। तो इसमें हम सीखेंगे क्या, पहले तो कुछ फैक्ट सीख लेंगे हम कि इसके फैक्ट्स क्या हैं, फिर हम ये कहेंगे कि भारत में, भारत का जो अभियान है Atmanirbhar Bharat Abhiyan, इसमें आत्मनिर्भरता का कंसेप्ट क्या है, इसका विचार क्या है, ठीक है। इस कंसेप्ट को हम अच्छे से समझेंगे और फिर बाद में कंक्लूजन हम दे देंगे, ठीक है। देखो मैं तो विश्वास करता हूँ कि अगर आपका किसी विषय वस्तु के ऊपर में तर्क और विचार अच्छा है तो एग्जामिनर तो मार्क्स देगा। ज़्यादा फैक्ट्स बढ़ने से भी क्या होता है कि वो नुकसानदेह होता है। तो अब हम शुरू करते हैं कि Atmanirbhar Bharat Abhiyan का जो प्रमुख दो चार फैक्ट्स हैं पहले वो सीख लेते हैं कि ये 12 मई 2020 को इस अभियान की शुरुआत की गई। इसमें जो है 20 लाख करोड़ के आर्थिक पैकेज से करना क्या है, देश को आत्मनिर्भर बनाना है और कोविड नाइन्टीन के संकट से उसको बाहर निकालना है, ठीक है। इसका इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि 12 मई 2020 को इसके अभियान की शुरुआत की गई और 20 लाख करोड़ के पैकेज से हमको देश को आत्मनिर्भर बनाकर कोविड नाइन्टीन के संकट से बाहर निकालना है। अब जो है बेसिकली होगा कैसे ये, तो अगर हम इन पांच पिलर्स को मजबूत कर देंगे, उनको अगर हम सबल कर देंगे तो Atmanirbhar Bharat के जो लक्ष्य है वो सुनिश्चित किए जा सकते हैं। वो पांच पिलर्स कौन-कौन से हैं? इकोनॉमी, अवसंरचना, प्रौद्योगिकी, गतिशील जनसांख्यिकी एंड मांग। इन पांच खंभों पे, अगर इन पांच पिलर्स पे हमने वर्क कर लिया तो हमारा, इनको अगर हमने सुदृढ़ कर लिया तो हमारा जो है Atmanirbhar Bharat Abhiyan का जो सपना है वो पूरा हो जाएगा। तो अर्थव्यवस्था में क्या चाहिए हमें? अर्थव्यवस्था ऐसी नहीं चाहिए जिसमें वृद्धिशील परिवर्तन होते हों, यानी कि इंक्रीमेंटल थोड़े थोड़े चेंज होते हैं, आज इतनी थी साहब, कल इतनी होगी, परसों होगी। हमें चाहिए इकॉनमी ऐसी हो जिसमें क्वांटम जंप हो, ठीक है। इसमें वृद्धिशील इंक्रीमेंटल चेंज नहीं चाहिए, उसके स्थान पर हमें एक बड़ी उछाल वाली एक अर्थव्यवस्था चाहिए। दूसरा, जो अवसंरचना हो, जो इंफ्रास्ट्रक्चर हो, वो ऐसा हो जो भारत की आइडेंटिटी बने, आइडेंटिटी ऑफ इंडिया, ऐसी अवसंरचना जो आधुनिक भारत की पहचान बने, करेक्ट। तीसरा, प्रौद्योगिकी। हम चाहते हैं टेक्नोलॉजिकल ड्रिवन सिस्टम्स हो, प्रौद्योगिकी संचालित व्यवस्थाएं हो देश के अंदर, करेक्ट। तो हम चाहते हैं कि प्रौद्योगिकी संचालित व्यवस्थाएं हो। गतिशील जनसांख्यिकी, भारत के पास में जो डेमोग्राफिक डिविडेंड है वो बहुत है। ये भारत का ऊर्जा का स्रोत है। जो यंग पीपल हैं देश के अंदर, जो यंग जनरेशन है वो देश के अंदर में काफ़ी है। तो हमारे पास में जब वाइब्रेंट डेमोग्राफी है, गतिशील जनसांख्यिकी है, जो हमारे ऊर्जा का स्रोत है, तो हमें इन्हें मजबूत करना है। और लास्ट है मांग। तो भारत के पास में खुद का एक बड़ा घरेलू बाजार है। तो जब भारत के पास में खुद का एक बड़ा घरेलू बाजार है तो हम बाहर क्यों देखें? तो भारत की ही मांग और आपूर्ति श्रृंखला का हम उसकी पूरी क्षमता का उपयोग करें, दोहन करें। तो हम ये चाहते हैं कि अगर ये पांच पिलर्स हमारे स्ट्रेंथन हो गए, सबल हो गए, तो जो Atmanirbhar Bharat Abhiyan का जो लक्ष्य है वो हमारा सुनिश्चित हो जाएगा। अब आते हैं, ये तो हो गए आपके फैक्ट्स। फैक्ट्स क्या हो गए? तीन फैक्ट्स आपको पता है, 12 मई 2020, 20 लाख करोड़, और तीसरा है इसके इंपॉर्टेंट फाइव पिलर्स। अब आते हैं मुद्दे की बात पे कि भारत का जो आत्मनिर्भरता का कॉन्सेप्ट है वो कॉन्सेप्ट क्या है और उसको समझना भी ज़रूरी है। तो जो बाजारवादी और जो पाश्चात्यवादी हैं उन्होंने प्रारंभ में जो है इस विचार पर जो है चिंता व्यक्त की। उन्होंने क्या कहा कि ये तो बहुत ही सेल्फ सेंट्रिक अप्रोच है, आत्मकेंद्रित अप्रोच है भारत की। भारत जो है वो वैश्वीकरण का कहीं ना कहीं बहिष्कार कर रहा है, ग्लोबलाइजेशन का बहिष्कार कर रहा है, क्योंकि ग्लोबलाइजेशन क्या जाता है, खुली अर्थव्यवस्था की वो मांग करता है। तो भारत का जो आत्मनिर्भरता का जो विचार है वो कहीं ना कहीं एक सेल्फ सेंट्रिक है और वैश्वीकरण का वो बहिष्कार करता है। लेकिन भारत का जो आत्मनिर्भरता का कॉन्सेप्ट है वो एक्चुअली ये नहीं है। भारत का जो आत्मनिर्भरता का कॉन्सेप्ट है वो ये है कि हम एक मानव केंद्रित वैश्वीकरण का हम पक्षधर हैं, है ना। और दूसरी बात कि भारत जो है वो आत्मकेंद्रित संपूर्ण व्यवस्था की वकालत नहीं करता। भारत तो जो है वो संसार के सुख, सहयोग और शांति की चिंता है, और भारत का जो मूल चिंतन है वो है वसुधैव कुटुंबकम। यानी कि हम चाहते हैं कि वैश्वीकरण हो, लेकिन वैश्वीकरण कैसा हो? वैश्वीकरण हो जो मानव केंद्रित हो, ह्यूमन सेंट्रिक ग्लोबलाइजेशन हो। इकोनॉमिक सेंट्रिक ग्लोबलाइजेशन का पक्षधर भारत नहीं है। यानी कि आप सिर्फ संसाधनों का दोहन कर लो, आप प्रोडक्शन हाई कर दो, जीडीपी हाई कर दो, लेकिन उसकी कॉस्ट बहुत ज़्यादा है मानव के ऊपर में, तो हम उस तरह के वैश्वीकरण के पक्षधर नहीं है, हम मानव केंद्रित वैश्वीकरण के पक्षधर हैं। और हमारा जो आत्मनिर्भरता का कॉन्सेप्ट है उससे हम आत्मकेंद्रित होकर किसी वैश्वीकरण का बहिष्कार नहीं कर रहे हैं, हम तो बल्कि संसार के सुख, सहयोग और शांति की हम चिंता करते हैं। हमारा जो मूल चिंतन है वो तो वसुधैव कुटुंबकम ही है। जैसे एक एग्जाम्पल के रूप में देखते हैं कि किसी भी राष्ट्रीय विकास की जो पटकथा है उसमें जब तक स्थानीय उत्पादों की उपेक्षा उसमें हम नहीं कर सकते हैं। जब भी राष्ट्रीय विकास की पटकथा लिखी जाएगी तो स्थानीय उत्पादों की उपेक्षा नहीं की जाती है। तो हमारा आत्मनिर्भरता का कॉन्सेप्ट में जो बुनियादी कॉन्सेप्ट है वो क्या है कि स्थानीय उत्पादों को वैश्विक बनाना। जैसे खादी है तो खादी जो है वो केवल एक कपड़ा नहीं है, उसको कपड़े के रूप में नहीं देखना, ये तो एक संपूर्ण जीवन पद्धति है। क्या है खादी? एक संपूर्ण जीवन पद्धति। ग्रामीण अर्थव्यवस्था और आत्मनिर्भरता का दर्शन खादी से जुड़ा हुआ है। खादी भारत की एक जीवन शैली है। हम क्या चाहते हैं, जो हमारे उत्पाद हैं वो वैश्विक बने, लेकिन कैसे? जो भारत की देशजता, भारत की परंपरा, भारत की संस्कृति, भारत की भौगोलिक विशेषता और भारत की पहचान का प्रतिनिधित्व करते हों, वो उत्पाद जो है वैश्विक बने। तो क्या हम वैश्वीकरण के खिलाफ हैं? नहीं।
तो हमारा आत्मनिर्भरता का जो कॉन्सेप्ट है वो वसुधैव कुटुंबकम का ही है। हम चाहते हैं कि भाई दुनिया में सुख, शांति, सहयोग और सबकी तरक्की एक साथ हो, लेकिन जो वैश्वीकरण हो वो मानव केंद्रित हो, और जो भारत के जो उत्पाद हैं उन भारतीय उत्पादों को हमको वैश्विक बनाना है, करेक्ट। और कौन से उत्पाद जो भारत की देशस्था, भारत की परंपरा, भारत की संस्कृति, भारत की भौगोलिक विशेषता और भारत का प्रतिनिधित्व करते हों, उनको हमको वैश्विक बनाना है, करेक्ट। आपको बात आ गई समझ में कि Atmanirbhar Bharat Abhiyan है क्या। अब आते हैं इसका कंक्लूजन। तो कंक्लूजन में हम ये कहेंगे कि ये सिर्फ एक आर्थिक अभियान नहीं है। जो आत्मनिर्भर अभियान है वो सिर्फ एक आर्थिक अभियान के रूप में हमें नहीं देखना चाहिए, हमको उसको एक राष्ट्रीय भावना के रूप में भी देखना चाहिए और राष्ट्रीय भाव, भावना बनाना भी है। ये हमारे स्वाभिमान की रक्षा हेतु, स्वाभिमान की रक्षा हेतु बढ़ाया गया एक कदम है, ठीक है। जब हमारे स्थानीय जो प्रोडक्ट हैं, जो हमारे लोकल उत्पाद हैं, अगर वो वैश्विक स्तर पर जाएंगे तो हमारे स्वाभिमान, हमारा स्वाभिमान उससे ऑटोमेटिकली जुड़ जाता है। तो Atmanirbhar Bharat Abhiyan सिर्फ एक आर्थिक अभियान ही नहीं है, इससे तो यह एक हमारी राष्ट्रीय भावना भी है और ये एक हमारा स्वाभिमान की रक्षा हेतु उठाया गया एक कदम भी है, करेक्ट। तो क्या सीखा आपने? आपने सीखा फैक्ट्स, 12 मई 2020, 20 लाख करोड़, कोविड नाइन्टीन से बाहर निकलना, 5 पिलर्स हैं आत्मनिर्भर भारत के, इन 5 पिलर्स पे स्ट्रेंथन कर दिया तो हम आत्मनिर्भर हो जाएंगे। और आत्मनिर्भरता का जो कॉन्सेप्ट है वो सेल्फ सेंट्रिक या आत्मकेंद्रितता कॉन्सेप्ट से बिल्कुल अलग है। आत्मनिर्भरता का कॉन्सेप्ट हमारा है मानव केंद्रित वैश्वीकरण, करेक्ट। हमारा कॉन्सेप्ट क्या है? मानव केंद्रित वैश्वीकरण, और जो हमारे स्थानीय उत्पाद हैं वो वैश्विक बने, ठीक है, जो भारत की इन चीज़ों को रिप्रेजेंट करते हों, भारत की देशस्था को, भारत की परंपरा को। जैसे खादी है तो खादी जो है वो कोई एक कपड़े के रूप में नहीं देखते हम, खादी हमारी एक जीवन पद्धति है। तो जब हमारी जीवन पद्धति है तो हम इसको वैश्विक बनाना चाहते हैं, उसमें क्या बुराई है। और वैसे भी राष्ट्रीय विकास की पटकथा में कभी भी स्थानीय उत्पादों की उपेक्षा नहीं की जा सकती है। और कंक्लूजन में आपने लिख दिया कि आर्थिक अभियान ही नहीं है, ये तो एक राष्ट्रीय भावना भी है, और राष्ट्रीय भावना होने, होने के कारण ये एक हमारे स्वाभिमान की रक्षा हेतु उठाया गया एक कदम भी है, करेक्ट। लिख दोगे अब? ओके, चलो अब मिलते हैं अगले टॉपिक पे।